नमस्कार, StudyIQ IAS हिंदी में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं virad dubey और आज हम लोग इस श्रृंखला में जिसमें हम आधुनिक भारत के इतिहास के बारे में पढ़ रहे हैं, जान रहे हैं, समझ रहे हैं, उसमें ग्यारहवें कार्यक्रम में आ चुके हैं या ग्यारहवें भाग में आ चुके हैं इस कार्यक्रम के। और इस कार्यक्रम के ग्यारहवें भाग में जब हम बढ़ रहे हैं तो लगातार एक एक करके अध्यायों को समाप्त कर रहे हैं, लगातार टॉपिक्स आपके लिए कवर कर रहे हैं। पिछला जो टॉपिक था उसमें हमने अवध राज्य के उदय के बारे में आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से समझाने का प्रयास किया था। तो जिन लोगों ने उसे मिस किया है, अवध को जिन्होंने मिस किया है, वो अवध को थोड़ा ध्यान से समझने का प्रयास करें, जा करके इस लेक्चर को फिर से दोबारा देख सकते हैं। आज हम ग्यारहवें अध्याय में जब हैं और इकाई ग्यारहवें भाग में जब हम हैं और इकाई दो में हैं, तो ये अध्याय चार को कवर किया जा रहा है। इसमें किस को कवर किया जा रहा है? अध्याय चार को। spectrum किताब को रेफरेंस लेते हुए का रेफरेंस लेते हुए हम लोग ये कार्यक्रम कर रहे हैं। और मैं फिर से आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि भाई इसमें जो चीजें अक्षरशः आपको spectrum बुक में लिखी हैं वही हम आपको नहीं बता रहे हैं, मतलब एक रेफरेंस के तौर पर आपको एक बुक रखी गई है। इसके अलावा बहुत सारी चीजें जो उसमें नहीं है, बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें जो उसमें शामिल हैं, उन सब का निचोड़ मैं आपको आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। तो आपके लिए काफी ईजी हो जाएगा अगर आप इसके ठीक ढंग से नोट्स बनाते हैं तो। ठीक है, तो नोट्स बनाइएगा, इसका पीडीएफ आपको मिल ही जाता है। अध्याय चार में हम चल रहे हैं और अध्याय चार में जो तमाम सारे जो क्षेत्रीय शक्तियां हैं, इन क्षेत्रीय शक्तियों के ऊपर, क्षेत्रीय जो शक्तियां हैं जो कि उदय हुआ था जिनका 18वीं शताब्दी में, उन 18वीं शताब्दी की क्षेत्रीय शक्तियों के बारे में चर्चा हो रही है। और इसमें हम अवध के बारे में चर्चा कर चुके हैं। तो आज देखते हैं किसके बारे में चर्चा होगी। मैं आपको बता दूं कि अगर इसका पीडीएफ आप प्राप्त करना चाहते हैं तो इस टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ करके प्राप्त कर सकते हैं, या फिर इसे आप स्कैन कर लीजिए, यहां से भी आप इसको इसी टेलीग्राम पे ही जुड़ जाएंगे। बाकी आप अपने विचारों को हमारे साथ फेसबुक और इंस्टाग्राम पे शेयर कर सकते हैं। हर जगह पर मैं virad dubey नाम से अवेलेबल हूं, या virad dubey जीरो वन नाम से सर्च करेंगे तो मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए, तो यूनिट टू में आज हम लोग आगे बढ़ते हुए मैसूर राज्य के बारे में पढ़ेंगे। मैसूर राज्य की स्थापना। अवध के बाद अगला जो राज्य हम पढ़ने जा रहे हैं वो है मैसूर राज्य। तो हम इसमें पढ़ेंगे मैसूर राज्य की, मैसूर राज्य की स्थापना। अब ये स्थापना जो है वो किस प्रकार से हो रही है उसके बारे में समझेंगे और कैसे फाइनली आगे चल करके मैसूर ब्रिटिशर्स के द्वारा कैप्चर कर लिया जाता है, उसका पूरा का पूरा जो इतिहास है, पूरा का पूरा जो परिप्रेक्ष्य है, उसको आज हम समझने का प्रयास करेंगे। आज के लेक्चर को मैं आपको पहले बता दे रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत धैर्य से सुनिएगा। बहुत सारी चीजें इसमें एक के बाद एक स्टोरी के रूप में जुड़ती चली जाएंगी और आधुनिक भारत के क्षेत्र से अगर देखें तो प्रीलिम्स और मेंस के हिसाब से, दोनों के हिसाब से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है आज का, तो इसको बहुत ध्यान से पढ़िएगा। इसमें आज हम मुख्य रूप से अगर हम देखें तो जो Haidar ali है, Haidar ali और Tipu Sultan के बारे में, Tipu Sultan जो है इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। और इनके द्वारा जो शासित मैसूर राज्य है उसकी कहानी को हम समझेंगे और ये भी समझेंगे कि कैसे ये मैसूर ब्रिटिशर्स के पास चला गया। पहली बात तो ये मुगलों के अधीन सीधे अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा इस पर मुगलों का प्रभाव नहीं रहा, और ना ही यहाँ पर जो निज़ाम शाही या शेख शाही जो है या फिर जो नवाबी वगैरह है वो मुगलों के अधीन किसी तरह नहीं रही। जैसे पिछले हमने सेशन में देखा कि चाहे हम बात करें बंगाल की, चाहे हम बात करें अवध की, या फिर हम इसमें बात करें हैदराबाद की, ये सारे जो लोग थे जिन्होंने इनको एस्टैब्लिश किया इन राज्यों को, ये सब मुगलों के कहीं ना कहीं संपर्क में थे और उनके सामंतों में से एक थे। लेकिन जहां आज हम मैसूर राज्य की बात कर रहे हैं, यहां पर मुगलों का प्रभाव उस तरीके से आपको नहीं देखने को मिलेगा। क्यों नहीं देखने को मिलेगा? क्योंकि जो मैसूर राज्य है जिसका उदय आप यहां पर देख रहे हैं 18वीं शताब्दी में स्वतंत्र राज्य के रूप में, इसका उदय विजयनगर साम्राज्य से हो रहा है, विजयनगर साम्राज्य से। और विजयनगर साम्राज्य का जब डिक्लाइन हुआ, समापन जब हुआ, तो वहीं से स्थितियां जो हैं इस तरीके से जुड़ती चली गईं कि मैसूर राज्य के उदय का एक कारण बन गई। तो 18th century में, 18वीं शताब्दी में जो मध्य भारत का जो प्रांत है, दक्षिण मध्य भारत जिसको कह सकते हैं, अगर हम इसमें देखें तो मैसूर राज्य जो है आपको कुछ यहां पर देखने को मिलेगा। इस तरीके से अगर आप भारत को देखते हो, दक्षिण भारत को, तो यहां आपको ये हैदराबाद का प्रोविंस जो है आपको देखने को मिल रहा है। इधर का जो रीजन है ये हैदराबाद का है, आपको मैंने बताया था। और इसके अलावा इधर वाला जो रीजन आपको ये देखने को मिल रहा है, ये वाला, ये आपका लमसम लगभग लगभग की अगर हम परिस्थिति की बात करें तो ये आपका मैसूर के रूप में जाना जाएगा। इसको हम लोग मैसूर के अंतर्गत रखेंगे। पर यहां पर थोड़ा सा मराठे भी हैं, त्रावणकोर का रीजन भी है, तो मराठे हैं, त्रावणकोर हैं, थोड़ा सा कंजेशन टाइप का एरिया, आप यहाँ पे त्रावणकोर का रीजन रख लीजिए छोटा सा, ठीक है। ये वाला जो रीजन है इसको आप त्रावणकोर में रख लीजिए, थोड़ा सा ऊपर की ओर आप चले जाइए उधर, तो ये थोड़ा सा मिक्सचर है, मतलब इसी के इर्द गिर्द आपको मैसूर राज्य देखने को मिलता है। 18th century में ये मैसूर राज्य स्टैब्लिश कैसे हो रहा है, महत्वपूर्ण शक्ति के रूप में इसका उदय किस प्रकार से हो रहा है।
उसके बारे में हमें समझना है। और समझने से पहले इतना जान लेना है कि इस साम्राज्य की नींव जिस व्यक्ति ने रखी है उसका नाम है Haidar ali. Haidar ali, जो कि लेक्चर की शुरुआत में ही मैंने बताया। और इसी Haidar ali का बेटा है Tipu Sultan, जो कि आगे अपने पिता की जो विरासत है उसको और फैलाने का काम करेगा। ठीक है, तो भाई <clears throat> ये जो मजबूत नींव है ये रखी है Haidar ali में, अली ने, और इसी नींव को बढ़ाने का काम इसका बेटा जो है वो कर रहा है Tipu Sultan. लेकिन इसकी शुरुआत कैसे हो रही है, इसकी शुरुआत को शुरू से समझते हैं और याद करते हैं 1565 का बन्नी हट्टी का युद्ध। 1565 का बन्नी हट्टी, ये जरूर आपने सुना होगा, बन्नी हट्टी का युद्ध, है ना, सुना है इसके बारे में। इसी को तालीकोटा युद्ध के नाम से भी जाना जाता है, तालीकोटा युद्ध, या फिर आप इसी को राक्षसी तांगड़ी युद्ध के नाम से भी जानते हैं। ये राक्षसी तांगड़ी या तंगड़ी, कहीं कहीं तंगड़ी लिखा रहता है, युद्ध के नाम से भी इसको जाना जाता है, जिसको हम यहां नहीं पढ़ने जा रहे हैं। यहां हम ये नहीं बताने जा रहे हैं कि इस युद्ध में क्या हुआ, लेकिन फिर भी थोड़ा सा पॉइंट आपको, क्योंकि हमें mysore को कनेक्ट करना है। स्टोरी बनाने में शुरुआत का बड़ा योगदान होता है। एकदम से हम आपको Haidar ali के बारे में बताने लगेंगे कि उसका जन्म जो है वो हुआ और उसके बाद उसने ऐसे ऐसे किया, तो थोड़ा सा डिस्कनेक्टेड लगेगा आपको। तो इस कड़ी को बनाने के लिए हम थोड़ा बन्नी हट्टी की तरफ से चलते हैं। विजयनगर के कुछ, विजयनगर जो साम्राज्य था दक्षिण में, जो विजयनगर साम्राज्य आप देख रहे हैं, तुंगभद्रा नदी का उसमें बहुत योगदान है, कृष्णा नदी का बहुत योगदान है, उसके आसपास का जो रीजन है वो जो विजयनगर है, उस विजयनगर के कुछ कह सकते हैं कि विरोधी थे जो कि संयुक्त हो गए थे आपस में, जिसमें अहमदनगर, बीजापुर, गोलकुंडा, बीदर, ये नाम आप लेते हैं। और इन्हीं की संयुक्त सेनाओं ने विजयनगर पर हमला किया और विजयनगर को तहस नहस कर दिया। सदाशिवराव का नाम आपने सुना होगा, राम राय का नाम सुना होगा आपने। तो ये सब जो है इसमें पराजित हुए, है ना। तो इस युद्ध में बेसिकली ये युद्ध जो है ये विजयनगर साम्राज्य, विजयनगर साम्राज्य वर्सेस कौन कौन लोग हैं इसमें, बहुत सारे लोग इसमें शामिल हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया इसमें अहमदनगर से लेकर के अहमदनगर, गोलकुंडा, अहमदनगर के अलावा कौन इसमें शामिल है भाई, गोलकुंडा, गोलकुंडा, बीदर और बीजापुर, बीजापुर, ये सब की संयुक्त सेना जो है इससे लड़ती है और विजयनगर साम्राज्य लगभग लगभग तहस नहस हो जाता है। इसमें बरार का भी नाम आता है, लेकिन बरार युद्ध में शामिल नहीं हुआ था। बहरहाल विजयनगर की युद्ध में हार और उसके बाद पूरा विजयनगर छिन्न भिन्न हो गया। और ये जो पूरा विजयनगर छिन्न भिन्न हुआ, ये काफी समय तक आसपास के राजाओं के साथ इसमें थोड़ी सी छोटे मोटे युद्ध होते रहे कम बैक करने के लिए, लेकिन कुछ परिणाम सामने नहीं आया। और अंततः अगर देखा जाए तो ये जो 1565 में जो ये युद्ध हुआ है, ये लगभग लगभग पूरी सोलहवीं शताब्दी को सोलहवीं शताब्दी को लगभग लगभग समाप्त कर गया। और सोलहवीं शताब्दी में जाकर के आपको थोड़ा सा एस्टैब्लिशमेंट देखने को मिलता है विजयनगर के छोटे मोटे राज्य पे। तकरीबन 1611-12 के आसपास वहां पर वेंकट द्वितीय नाम का एक व्यक्ति है जो मैसूर में या विजयनगर का जो मैसूर वाला प्रोविंस है उसमें वाडियार वंश के रूप में अपनी विजयनगर की जो बची हुई जो भी साम्राज्य की स्थिति है उसको कंटिन्यू करता है। तो यहां पर एक नाम आपको याद रखना है वेंकट द्वितीय का, ठीक है। 1612 में वेंकट द्वितीय, वेंकट द्वितीय, इससे ये वेंकट द्वितीय जो है ये राजा हैं जिन्होंने वाडियार राजवंश का एस्टेब्लिशमेंट किया है। किसका? वाडियार राजवंश का। एक एक पॉइंट बहुत ध्यान से समझिएगा और मेरे साथ लिखते भी चलिएगा, समझते भी चलिएगा चलिएगा, क्योंकि ये पूरा का पूरा एक ही स्टोरी में हम कन्वर्ट करने वाले हैं इसको। हो सकता है कि सेशन लेंदी हो, बट सो what, इससे क्या फर्क पड़ता है। आपको कहानी अच्छी लग रही है, आपको हिस्ट्री अच्छी लग रही है, तो कितनी भी देर आप पढ़ सकते हो, है ना। तो धैर्यपूर्वक पढ़िए, पानी उनी ग्लास रख लो आराम से नोट्स बनाने के लिए, नोट पैड वगैरह लेकर के बैठ जाओ, पेन पेंसिल जो भी लेना है लेकर के बैठिए। तो वाडियार राजवंश की स्टैब्लिशमेंट जो है वो वेंकट द्वितीय के द्वारा किया गया और विजयनगर के रूप में, मतलब विजयनगर का जो मैसूर वाला जो प्रांत है उस पर इसने जो है शासन करना शुरू किया। तो ये बचे कुछ राजा हैं, छोटे मोटे राजा हैं, विजयनगर का ये भाग है, ये मैसूर का ये हिस्सा। और इसी जगह पर 18वीं शताब्दी में इसी मैसूर का राजा हुआ चिक्का कृष्णराज। यही जो मैसूर का जो हिस्सा आप देख रहे हैं, इसी मैसूर का राजा, इसी मैसूर प्रोविंस का राजा 18वीं, ये तो आपका 17वीं शताब्दी है, देख रहे हैं कहां से कनेक्ट किया है मैंने, ये देखिए आपकी 16वीं शताब्दी है। 16वीं शताब्दी से 17वीं शताब्दी तक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कोई चीज नहीं देखने को मिल रही है। लेकिन जब हम 18वीं शताब्दी में जाएंगे, 18वीं शताब्दी में ठीक है, या 18वीं सदी में जब हम आगे बढ़ेंगे तो इस 18th century में इसी मैसूर का एक राजा होगा जिसका नाम होगा चिक्का कृष्णराज। क्या नाम होगा इसका? चिक्का कृष्ण राज। ये चिक्का कृष्णराज जो है ये शासन कर रहा है, लेकिन इसके साथ में एक समस्या ये है कि ये कठपुतली राजा है, योग्य नहीं है। जबकि इसके साम्राज्य को संभालने के लिए दो विशेष मंत्री हैं, एक नंजराज, एक जो है नंजराज है, नंजराज ये एक तरीके से सबसे बड़ा अधिकारी है राजा के बाद में, सर्वाधिकारी के रूप में इसको जाना जा रहा है। और दूसरा है देवराज, देवराज। तो इतिहास में ये लिखा गया कि नंजराज और देवराज के द्वारा ही राजा कृष्ण राज जो है, चिक्का कृष्ण राज जो है, इनका शासन चलता रहा। इनफैक्ट ये व्यक्ति केवल नाम का राजा रहा, ये शासन जो है मैसूर पर यही लोग कर रहे हैं। एक तरीके से इन्हीं के संरक्षण में इस राजा का शासन जो है वो चल रहा था। और यहीं से हम Haidar ali को कनेक्ट करने का प्रयास करेंगे। अब Haidar ali यहां पर आने वाले हैं। शासन की बागडोर जब इन दोनों के पास में है तो इसी में जो ये नंजराज है ना, इसी नंजराज के द्वारा ही Haidar ali को सेना में शामिल किया जाएगा। तो यहां से जरा Haidar ali के पास तक हम पहुंचेंगे अब, लेकिन शुरुआत जो है वो क्या है ये आपको क्लियर हो गई होगी। बन्नी हट्टी के बाद जिस विजयनगर को हम बिखरते हुए देख रहे हैं, उस विजयनगर पर थोड़ा बहुत ठीक तरीके का शासन करते हुए उसके मैसूर प्रोविंस पर ये वेंकट द्वितीय बैठता है और 18th century में वहां पर चिक्का कृष्ण राज बैठता है। राजा तो निकम्मा टाइप का ही है, मतलब कुछ काम नहीं कर रहा है ये, लेकिन उसके मंत्री जो है इसके लिए काफी योग्य हैं, तो सारा काम यही कर रहे हैं। ये कठपुतली हो गया है अपने मंत्रियों की। तो अब हम बात करेंगे यहां पर Haidar ali की। Haidar ali, ठीक है। चलिए वास्तविक रूप में देखें तो Haidar ali के शासनकाल को हम 1761 से के आसपास गिनना शुरू करते हैं और तकरीबन 1782 तक लेकर के चलते हैं। 1761 से 82 के आसपास तक हम इनका शासनकाल देखेंगे मैसूर के रूप में, मैसूर प्रोविंस के रूप में। लेकिन 1721 में कोलार में इनका जन्म हुआ था, जिनके पिता जो है फतेह मोहम्मद थे। पिता कौन है? पिता जो है ये कौन है? फतेह मोहम्मद, फतेह मोहम्मद। और ये जो फतेह मोहम्मद जो इनके पिता हैं, ये इसी मैसूर के सेना में सेना में एक उच्च पद पर थे, मतलब ठीक ठाक पद पर थे। और अपने पिता के बाद इसी कारण से Haidar ali को भी मैसूर की सेना में शामिल होने का मौका मिला। ठीक है, तो पिता के बाद में यह भी मैसूर की सेना में शामिल हो गया, मैसूर की सेना में शामिल हुआ। लेकिन ध्यान रखिए, मैसूर की सेना में कोई बहुत बड़े ओहदे पर नहीं है, एक आम सिपाही के तौर पर है, मामूली सिपाही के तौर पर। लेकिन आज यहां सर, यहां से अगर आप इस कहानी को हिस्ट्री के रूप में पढ़ने के साथ साथ अगर अपने व्यक्तित्व में उतारने का प्रयास करेंगे निष्पक्ष होकर के, मतलब मैं आपको इनसे इस तरह से प्रेरित होने के लिए नहीं कह रहा हूं कि आप इस जैसा बनिए, लेकिन आप यहां से यह सीख सकते हैं, अगर आपके मन में यह विचार आता हो कि हम तो सामान्य से व्यक्ति हैं, संसाधन नहीं है मेरे पास, और हम UPSC की तैयारी कैसे करेंगे, कैसे इतने बड़े पहाड़ को चढ़ेंगे, कैसे इतनी सारी चीजों को कवर करेंगे। तो आज आपके लिए ये स्टोरी है, यहां से सीखने को मिलेगा बहुत कुछ। ये एक आम सिपाही कैसे मैसूर पर शासन करेगा, मैसूर पर आगे चल करके इसका शासन कैसे होगा, या मैसूर राज्य को इनफैक्ट एस्टैब्लिश करने में इसका कैसे योगदान आपको देखने को मिलेगा एक पृथक राज्य के रूप में, ये बहुत बड़ी बात होगी। जहां आपकी कोई पहचान नहीं है, वहां आप आज इतिहास में उस नाम को पढ़ किस वजह से रहे हैं, पढ़ क्यों रहे हैं, उस स्टोरी को स्टेप बाय स्टेप आज हम समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए करते हैं शुरुआत, फिर समझने का प्रयास करते हैं कि कैसे बनाइए। देखिए, शुरुआती जीवन को अगर हम समझें तो Haidar ali जो है वो निरक्षर है। Haidar ali जो है वो क्या है? निरक्षर है। हर वो पॉइंट समझने का प्रयास कीजिएगा। आप में से बहुत सारे लोग होते हैं ये समझते हैं कि सर हम तो हिंदी मीडियम के हैं, हमें तो देश दुनिया की उतनी जानकारी नहीं है, हम उतना ज़्यादा पढ़ाई में तेज नहीं हैं, कैसे UPSC निकालेंगे। उदाहरण देखिए, Haidar ali निरक्षर है, इससे ज़्यादा तो आप पढ़े लिखे हैं ही, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है वो क्या है, Haidar ali निरक्षर जरूर है, लेकिन बहुत ही कुशाग्र बुद्धि का है, तीक्ष्ण बुद्धि का है, तीव्र बुद्धि का है, प्रतिभावान है, मेहनती है, लगनशील है, लक्ष्य साधित करने वाला है, साहसी है और दृढ़ निश्चयी है। तो जो ये इसके बारे में मैंने जो बातें आपको बताई हैं, एक अवगुण है या एक कमी है निरक्षरता, एक कमी है पारिवारिक रूप से बहुत स्ट्रांग ना होना, लेकिन उसके बाद तमाम सारे सुलक्षण या लक्षण हैं। अपनी बुद्धि का सही समय पर इस्तेमाल करना, अपनी प्रतिभा को बढ़ाना, मेहनत करना, साहसी होना, करने के लिए डेयरिंग होना, हम करेंगे कर लेंगे, और दृढ़ निश्चयी होना इसके लिए। ये वाले गुण अगर आपके अंदर हैं और बाकी संसाधन नहीं हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी। आप निश्चित रूप से आपने जो ठाना है वो होगा।
तो जिस समय ये मैसूर की सेना में शामिल है, आम जीवन बिता रहा है अपने पिता के बाद, और इधर आप देख सकते हैं ये शासन कर रहे हैं चिक्का कृष्णराज और इनके जगह पर नंजराज और देवराज। तो तकरीबन 15-20 वर्षों तक ये ऐसी ही शिथिल स्थिति जो है वो मैसूर की बनी रही और छोटे मोटे युद्धों में ये जो मैसूर है वो उलझा रहा। लेकिन इन्हीं छोटे मोटे युद्धों में सेना में शामिल ये आम आदमी अद्वितीय प्रदर्शन करता रहा और लगातार अपने सेनापति के नजर में आता रहा। ऐसा नहीं है कि काम नहीं काम किया फिर सेनापति की नजर में आता रहा। और इस 20 वर्षों में जो छोटे मोटे युद्ध किए गए, इन्हीं छोटे मोटे युद्धों में अच्छे प्रदर्शन के कारण इसकी योग्यता से प्रभावित होकर के नंजराज ने 1755 में इसको डिंडीगुल में, ध्यान रखें 1755 में, 1755 में, डिंडीगुल एक जगह है दक्षिण भारत में ही, डिंडीगुल मैसूर प्रोविंस के अंतर्गत ही आता था। तो इसी डिंडीगुल का इसे फौजदार बनाया है, एक पद दिया है, और पद क्या है? फौजदार। मतलब आप ऐसे समझ लीजिए कि डिंडीगुल जो है ये क्या है, ये सैन्य प्रशिक्षण केंद्र था, एक तरीके से सैन्य प्रशिक्षण केंद्र था किसका? विजयनगर साम्राज्य का। नंजराज ने यहां पर लीड करने के लिए फौजदार का पद जो है वो इसे दे दिया, और यही वो मौका था जिसकी शायद तलाश थी इस मैसूर के शासक को या भावी मैसूर के शासक। जब ये फौजदार बना तो अब ये फौजदार तो बन गया, सपने बड़े हैं, पूरा कैसे करेंगे, कमी है निरक्षरता की। और जो डिंडीगुल की सेना है अगर वो ऑलरेडी स्ट्रांग होती ही तो फिर चिक्का कृष्णराज जो था वो एक महान शासक होता नंजराज की सहायता से। लेकिन इतिहास में तो ऐसा कुछ मिलता नहीं है पढ़ने को। इसका मतलब इसमें भी कमी है, इसे भी सुधारना है। जब ये फौजदार बना तो इसने दो काम किए। कौन कौन से दो काम किए जरा ध्यान से देखिए। उसने दो काम किए। पहला काम, जब ये फौजदार बना तो सबसे पहले खंडेराव या खांडेराव, कहीं कहीं खंडेराव भी लिखा रहता है तो नाम पे इतना ज्यादा मत जाइए। खंडेराव या खांडेराव जो थे ये एक ब्राह्मण थे, ब्राह्मण थे, और इन ब्राह्मण को, खांडेराव को इसने अपना सलाहकार नियुक्त किया।
सलाहकार। क्यों नियुक्त किया सलाहकार? क्योंकि ये स्वयं पढ़ा लिखा नहीं था। तो जो भी लिखने पढ़ने और मतलब उस तरीके का एक निकट सलाहकार के रूप में इसने एक पंडित को रखा, एक ब्राह्मण को रखा। और दूसरा जो महत्वपूर्ण कार्य किया है वो क्या है, सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट काम किया है 1755 में ही, जब इसको मतलब टाइम नहीं वेस्ट करना है, आपको मौका मिला तुरंत मौके को भुनाइए, सीखिए यहां से, समझिए। इसी वर्ष इसने फ्रांसीसियों की सहायता से, फ्रांसीसियों फ्रांसीसी सहायता जो है वो ली, और इसी फ्रांसीसी सहायता से इसी डिंडीगुल में, इसी डिंडीगुल में, ठीक है, ध्यान रखेंगे डिंडीगुल का इंपॉर्टेंस यहां पे बढ़ने वाला है, इसी डिंडीगुल में आधुनिक शस्त्रागार, आधुनिक शस्त्रागार स्टैब्लिश कर दिया। और इसमें सहायता किसकी ली? इसमें सहायता किसकी ली भाई? फ्रांसीसियों की। लेकिन अब आप सोचिए कि ये दो काम उसने क्यों किया। पहला काम तो इसलिए किया क्योंकि वो पढ़ा लिखा नहीं था, तो अपने साथ एक पढ़े लिखे विद्वान को लेकर के चल रहा था जो कि उसका भरोसेमंद भी हो। और दूसरा काम इसलिए किया है क्योंकि वो सेना में रह करके ये समझ चुका है कि आगे जो समय है वो पश्चिमी सभ्यता का हो सकता है। ये पश्चिमी जो व्यापारी के रूप में आए हैं, शायद ये व्यापारी के रूप में ना रहें, इनसे हमें पंगा लेना पड़ सकता है। और ये भी कि भारत में जहां आप आधुनिक शस्त्रों से युक्त पश्चिमी सभ्यता के लोग देखने को मिल रहे हैं, वहीं भारत में परंपरागत युद्ध शैली का अभी भी बोलबाला है। और इसी की वजह से जब परंपरागत शैली की संख्या जब बढ़ती है तो वो जो क्षेत्रीय शासक है वो जीतता है दूसरे क्षेत्रीय शासक से। तो यहां पर अगर मुझे जीतना है और संख्या यदि कम हो तो शस्त्र एडवांस करने पड़ेंगे। ये विचार करके इसने फ्रांसीसियों की सहायता से यहां पर एक आधुनिक शस्त्रागार स्टैब्लिश कर दिया और जो भी सैनिक इसके नेतृत्व के अंतर्गत आते थे उन सैनिकों को पश्चिमी सेना के अकॉर्डिंग, एडवांस टेक्नोलॉजी के अकॉर्डिंग प्रशिक्षण देना शुरू कर दिया। और जब ये मजबूत हो गया, जब इसे लगा कि अब हम सैन्य रूप से पूरी तरीके से तैयार हैं और अयोग्य राजा चिक्का कृष्ण राज्य जो है वो अयोग्य ही है इसके दृष्टिकोण में अगर देखें, तो इसने मौका लगा करके श्रीरंगपट्टनम पर, श्रीरंगपट्टनम पर आक्रमण कर दिया।
अब ये श्रीरंगपट्टनम क्या है? ये mysore की राजधानी है। उस समय राजधानी जो है वो श्रीरंगपट्टनम पे आक्रमण किया और आक्रमण करके जो नंजराज था, नंजराज, मैंने बताया नंजराज और देवराज के द्वारा इसको शासित किया जा रहा था, तो नंजराज को इसने जो है मतलब हराया और हरा करके उसे कैद कर लिया, बंदी बना लिया। और 1761 में, 1761 में इसने नंजराज को पराजित करने के बाद, उसे बंदी बनाने के बाद, जो राजा जो था जिसका संरक्षण ये नंजराज कर रहा था, अब राजा का संरक्षण कौन करेगा? अब राजा को संरक्षण प्रदान करने का काम Haidar ali करेगा। ठीक है, इस तरीके से Haidar ali एक आम सिपाही से अपनी समय और परिस्थितियों और अपनी तीक्ष्ण प्रतिभा का इस्तेमाल करते हुए, कुशाग्र बुद्धि का इस्तेमाल करते हुए, धीरे धीरे समय और परिस्थितियों को अपने अनुकूल बनाते हुए एक साधारण सा सिपाही राजा का संरक्षक बन गया। और इतना ही नहीं, आगे चल करके 1761 में ही इसने राजा को भी हटाया यहां से, और इसी वर्ष में 1761 में ही स्वयं राजा को विस्थापित कर, राजा को क्या कर दिया इसने, विस्थापित कर दिया और विस्थापित करके mysore का शासन संभाला, mysore का शासन प्राप्त किया। तो आपने जो यहां पर शुरुआत में देखा कि 1761 से इसका कार्यकाल शुरू हो रहा है, 1721 में इसका जन्म हुआ है, लेकिन 1761 से इसका कार्यकाल शुरू हो रहा है, वो इस तरह से शुरू हो रहा है। 1761 तक का जो सफर है वो क्या था मैंने आपको बताया। अब राजा बन गए हैं आप, तो स्वाभाविक सी बात है कि आगे आप आपका जो स्ट्रगल टाइम है वो शुरू होने वाला है। और स्ट्रगल टाइम इसलिए शुरू होने वाला था क्योंकि आप एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ में, नई नई टेक्नोलॉजी के साथ में आप आधुनिक शस्त्रागार स्टैब्लिश कर चुके थे। अभी अभी आपने एक राजा को पराजित किया था और आप एक आम आदमी हैं। आम आदमी जब बड़े पद पर पहुंचता है तो जो दूसरे लोग होते हैं उनके अंदर जेलस बहुत ज्यादा आती है, ईर्ष्या बहुत ज्यादा आती है। अब जरा देखिए, जिस समय ये राजा बना है 1761 में, उस समय दक्षिण भारत के आसपास के जो भी दूसरे महत्वपूर्ण शक्तियां हैं, दक्षिण भारत की उस समय की जो महत्वपूर्ण शक्तियां हैं 1761 के आसपास की, वो उसमें भारत की स्थिति कैसी है? हैदराबाद की बात करिए या फिर आप कर्नाटक की बात कीजिए, ये दोनों लोग जो है ये उत्तराधिकार के युद्ध में फंसे हुए हैं। किसमें फंसे हुए हैं? उत्तराधिकार के युद्ध में। उत्तराधिकार युद्ध आप इसको कह सकते हो, उसमें फंसे हुए हैं।
यानी कि बहुत ज्यादा ध्यान नहीं दे सकते हैं कि इधर mysore में क्या हो रहा है। दूसरा, अगर इनके पड़ोसी मराठों की बात करें, इसी समय मराठों की बात करें तो ये पानीपत का तृतीय युद्ध आपको याद होगा, पानीपत का तृतीय युद्ध जो कि 1761 में ही हुआ, ये उसमें फंसे रहे और इनकी घोर पराजय हुई। तो ये उस स्थिति में नहीं थे, ये अपने भरपाई को ध्यान देंगे या फिर मराठा राज्य के उदय को रोकेंगे। और इसी समय अगर हम विदेशी शक्तियों की बात करें तो अंग्रेज, अगर हम विदेशी शक्तियों की बात करते हैं तो इसमें अंग्रेज और फ्रांसीसी, ये दोनों लोग आपस में लड़ रहे हैं। इनका आपस में क्या हो रहा है? आपस में विवाद चल रहा है। क्यों चल रहा है? क्योंकि ये वो दो बड़ी शक्तियां हैं जो एक दूसरे को यहां पर स्टैब्लिश नहीं होने देना चाहती। तो इन अस्थिर माहौल का फायदा उठा करके इसी Haidar ali ने दक्षिण भारत में बहुत सारी जो छोटी-छोटी जगहें थी उसको mysore के अंदर मिला लिया। अब उसमें आप बदनूर का नाम ले लीजिए, सुंडा कनारा का नाम ले लीजिए, सेरा का नाम ले लीजिए, गूटी का नाम ले लीजिए, बल्लापुर का नाम ले लीजिए, रायदुर्ग, चित्तलदुर्ग, ये तमाम सारी जो जगहें हैं, इन सारी जगहों को बखूबी इस व्यक्ति ने इन समयों में अपना आरंभिक क्षेत्र, मतलब ये जो अस्थिर माहौल है, ये जो अस्थिर स्थिति है दक्षिण भारत की, या दक्षिण भारतीय शक्तियों की जो अस्थिर शक्ति है, अस्थिरता जो है, इसका लाभ उठा करके प्रारंभिक, प्रारंभिक राज्य विस्तार किया। क्या किया? प्रारंभिक राज्य विस्तार किया। और इस प्रारंभिक राज्य विस्तार से उसको बहुत बड़ा प्रशासनिक, सैन्य, आर्थिक, राजनीतिक, कूटनीतिक तमाम प्रकार की जो सहायता उसको मिल-, मिलनी चाहिए थी वो मिल गई। और ये इसे फ्री में नहीं मिली है, खुद बनाया है इन्होंने, ये ध्यान रखेंगे। तो स्वाभाविक बात है कि अब इस राज्य विस्तार को जब इन्होंने किया है तब इन क्षेत्रीय शक्तियों की विशेष नजर जो है इनके ऊपर जानी शुरू हुई। अरे यार, हम लोग आपस में ही लड़ रहे हैं और यहां एक और दुश्मन तैयार हो रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि हमारी कमजोर स्थिति का लाभ उठा करके, और जो कि बड़ी तेजी से ग्रो कर रहा है, एकदम अचानक से उदय देखने को मिल रहा है। तो ये कोई अचानक से उदय नहीं है, ये इनके लिए अचानक से है, क्योंकि खबर ही नहीं है कि ये क्या कर रहा है। इसी को बोलते हैं कि आप कितनी सधी हुई स्थिति में आप अपना काम करते चलते हैं और बाद में अचानक से लोगों को पता चलता है अच्छा ये तो ऐसा हो गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। अब जरा देखिए, ये जो सफलता इसको मिल रही है, राज्य विस्तार के रूप में जो सफलता मिल रही है, इसमें जो मराठा हैं, जो हैदराबाद है, और जो ये ब्रिटिशर्स हैं, अंग्रेज, ये न सिर्फ इससे ईर्ष्या कर रहे हैं इसकी शक्ति से, बल्कि भयभीत भी हैं। और भयभीत हैं इसीलिए ईर्ष्या कर रहे हैं। ये ईर्ष्या कौन करता है? आपसे ईर्ष्या कौन करता है? आपकी सफलता से किसको ईर्ष्या होती है? जो आपसे भयभीत होता है, जो आपकी कूटनीति को समझ नहीं पाता या समझने की क्षमता नहीं रखता, जो आपकी योग्यता को कम आंकता है। और ये वही कर रहे थे प्रारंभ में Haidar ali के साथ। लेकिन छटपटाहट में यह हुआ कि भाई अब कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, इसको रोकना पड़ेगा। 1764 में पेशवा माधवराव ने Haidar ali के ऊपर आक्रमण कर दिया। 1764 में पेशवा माधवराव माधवराव इन्होंने हैदर पर आक्रमण किया, Haidar ali पर। ऐसा नहीं कि Haidar ali जीतता ही गया हर जगह, हारा ही नहीं, यहां हारा। Haidar ali जो है वो इनसे हार गया। किनसे हार गया? पेशवा माधवराव से हार गया, पराजित हो गया। 1765 में Haidar ali और मराठों के बीच में इसी हार के बाद संधि हुई और इस संधि में मैसूर का जो कुछ भाग है, मैसूर का कुछ क्षेत्र ये देना पड़ा, चला गया भाई, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा है कि पहले राज्य विस्तार किया था, ना किया होता तो तो, तो जो छोटा सा मैसूर रास्ता उसी में से देना पड़ जाता। राज्य विस्तार का एक यहां पे फायदा हुआ, थोड़ा सा राज्य गया तो गया। 28 लाख रुपए वार्षिक जो है, 28 लाख रुपए वार्षिक ये कर के रूप में देना पड़ा। कोई बात नहीं है, आर्थिक नुकसान हो रहा है, उधर आर्थिक वृद्धि करी थी। धैर्य है अभी भी, विपरीत स्थिति है लेकिन धैर्य है। 1765 में, अब ये तो आप देख सकते हैं कि पेशवा ने आक्रमण किया था 1765 में, उधर वो हैदराबाद जो है, हैदराबाद हैदराबाद वहां के निजाम ने हमला कर दिया। निजाम ने क्या किया? आक्रमण कर दिया। किस पर आक्रमण किया? Haidar ali पर, स्वाभाविक सी बात है। और इस आक्रमण में हैदराबाद के निजाम ने अकेले आक्रमण नहीं किया, अंग्रेजों का साथ लिया, अंग्रेजों का साथ। अब आप यहां पर देखिए कि 1765 तक Haidar ali के विरोधी कौन-कौन हो गए? पेशवा हो गए, निजाम हो गए और ब्रिटिशर्स हो गए। लेकिन यहां पर फिर से उसने बुद्धि का इस्तेमाल किया।
और इसीलिए कहा जाता है, तमाम सारे लोग बहुत लंबे समय तक भारत में ये मानते रहे कि ब्रिटिशर्स जो हैं अविजित हैं, एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ लड़ने आए हैं, बहुत फुर्तीले हैं, तमाम सारी चीज़ों को व्याख्या के रूप में लिखा पढ़ा सुना समझा गया। लेकिन इतिहास का ये हिस्सा सिखाता है कि ये अविजित नहीं थे ब्रिटिशर्स। और जब जब अंग्रेजों का सामना Haidar ali के साथ हुआ, तब तब Haidar ali ने अंग्रेजों को हराया, या उनमें से अधिकतर बार हराया। 1765 में जब इस तरीके के युद्ध की स्थिति Haidar ali के सामने आई तो Haidar ali ने इससे निपटने के लिए अपने दो दुश्मनों को अपने साथ मिला लिया। Haidar ali ने बड़ी चतुराई से, बड़ी बुद्धिमानी से 1766 में, 1766 में निजाम, निजाम का मतलब यहां पे हैदराबाद के निजाम से, और मराठा जो थे इनको मिला लिया, ठीक है, अपनी तरफ कर लिया। और अकेले पड़ गए कौन? अंग्रेज, ब्रिटिशर्स अकेले पड़ गए। और क्योंकि अब ब्रिटिशर्स अकेले पड़ गए और अंग्रेज मैसूर की बढ़ती हुई शक्ति को, और उस शक्ति में किसी भी तरीके से मराठों और निजाम का शामिल होना यह ब्रिटिशर्स को बर्दाश्त नहीं हो सकता था। इसीलिए आगे चल करके अंग्रेजों और मैसूर के शासक Haidar ali के बीच युद्ध प्रारंभ हुए। और आपने चार आंग्ल मैसूर युद्ध पढ़े होंगे, चार आंग्ल मैसूर युद्ध, और इसी तरीके से आंग्ल मैसूर युद्ध की शुरुआत हो जाती है। तो चलिए बगैर देर किए हुए आंग्ल मैसूर युद्ध के बारे में पढ़ते हैं, शुरुआत करते हैं, हो जाती है तो। आंग्ल मैसूर युद्ध, आंग्ल मैसूर युद्ध, जिस मैसूर के बारे में आज हम बात कर रहे हैं ना शुरू से, जरा देखिए, जिस मैसूर के बारे में आज हम शुरू से बात कर रहे हैं, वहां पर देखिए वेंकट द्वितीय का वाडियार राजवंश है। यहां से वास्तविक रूप से अगर देखिए तो मैसूर राज्य का हमने, हम लेकर के आए थे। और जब हम मैसूर को खत्म करेंगे तो इसी वाडियार राजवंश पे ला करके खत्म करेंगे। तो वाडियार राजवंश के बहुत बहुत ज्यादा प्रसिद्ध राजा नहीं है वेंकट द्वितीय, लेकिन ठीक ठाक राजा हैं। वाडियार राजवंश के आ, वेंकट द्वितीय से लेकर के अंत में वाडियार राजवंश के ही राजा कृष्ण तक का जो इतिहास है उसके बीच में चार आंग्ल मैसूर युद्ध हैं। इसमें से अब हम बात करने जा रहे हैं प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध की। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध। और ऐसा नहीं है कि आपने इस हिस्ट्री के इस पॉइंट को सुना नहीं होगा, सुना होगा। क्या आप बता सकते हैं पहला आंग्ल मैसूर युद्ध कब से कब तक हुआ? यह हुआ सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर तक, 1767 से 1769 तक। युद्ध क्यों हुआ उसके कारणों को जानते हैं, क्या-क्या कारण हो सकते हैं इस युद्ध के, उसको अगर हम समझ लेंगे तो हम ये समझ पाएंगे कि आखिरकार इस युद्ध को किस तरीके से लड़ा गया होगा और किसके पक्ष में ये जाने वाला होगा। इसकी कुछ हमको हल्की सी पहचान मिल जाएगी। पहली बात तो ये थी, युद्ध का पहला कारण ये था कि चाहे हम मैसूर की बात करें, चाहे हम मैसूर की बात करें और चाहे हम अंग्रेजों की बात करें, ये दोनों अपना राज्य विस्तार करना चाहते थे। राज्य या शक्ति जो थी उसका विस्तार करना चाहते थे। दोनों को एक दूसरे के विस्तार पर या विस्तार होने का खतरा था और दोनों ही एक दूसरे से पहले अपने साम्राज्य को बड़ा कर लेना चाहते थे। पर यह इकलौता एक खतरा नहीं था। अंग्रेजों ने षड्यंत्र करने शुरू किए तमाम तरीके के इसी राज्य विस्तार के लिए, और ये षड्यंत्र जो थे ये Haidar ali को बिल्कुल पसंद नहीं आए। तो अंग्रेजों ने बहुत सारे ऐसे षड्यंत्र किए जिसकी वजह से ब्रिटिशर्स से ये नफरत करने लगा भयंकर तरीके से। बड़ी बात यह थी कि एक और महत्वपूर्ण कारण है कि Haidar ali जो है, Haidar ali जो है इसका झुकाव फ्रांसीसियों की तरफ था, फ्रांसीसियों की ओर आकर्षित था। कौन? Haidar ali. और आपने देखा था फ्रांसीसियों की सहायता से ही डिंडीगुल में आधुनिक शस्त्रागार का एस्टेब्लिशमेंट Haidar ali ने किया था। स्वाभाविक सी बात है कि फ्रांसीसियों का साथ लेकर के चल रहा है। और एक और तात्कालिक या बड़ी घटना को आप देख सकते हो कि जो कन्नड़ तट है दक्षिण में, कन्नड़ जो तट है, इस कन्नड़ तट के पास में एक अंग्रेजी जहाजी बेड़ा था। अंग्रेजी जहाजी बेड़ा, इस अंग्रेजी जहाजी बेड़े को नष्ट कर दिया था। किसने नष्ट कर दिया? स्वाभाविक सी बात है अंग्रेजों ने तो नहीं किया। किसने किया? Haidar ali ने। Haidar ali ने क्या कर दिया था? इस अंग्रेजी जहाजी बेड़े को नष्ट कर दिया। तात्कालिक कारण के रूप में आप जान सकते हैं। और फिर शुरू हुआ। इसी सत्रह सौ सड़सठ में ये जहाजी बेड़ा जब नष्ट कर दिया गया 1767 में, तो यहीं से अब आमना सामना होना तय हुआ कि अब बहुत हुआ भाई, एक दूसरे से अब युद्ध कर ही लिया जाए। और इस तरीके से पहला आंग्ल मैसूर युद्ध जो है उसकी परिणति बनती है। अंग्रेजी सेना का नेतृत्व जो है जनरल स्मिथ ने किया था और आक्रमण करके इसने तुरंत जो है चंगामा और त्रिनोमोली, ये दो जगहें थी, उसको जीत लिया। किसने किया? अगर हम अंग्रेजी सेना के नेतृत्व की बात करते हैं, हमें बार बार अंग्रेजी सेना का नेतृत्व ही पढ़ना होगा। क्यों? क्योंकि यहां तो दो ही नेतृत्व करता हैं मैसूर की तरफ से, और फिलहाल तो अभी एक ही है, Haidar ali, जब तक ये जीवित है। तो इसने जो है अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया? सर जनरल स्मिथ ने किया। सर जनरल स्मिथ, ये थोड़ा सा नाम आपको याद रखना है। और जनरल स्मिथ ने दो राज्यों पर या दो प्रांत जो थे, दो प्रांत इस पर जो है कब्जा कर लिया। इन दो प्रांतों पर इसने क्या कर लिया? कब्जा कर लिया, चंगामा और त्रिनोमोली। इन दोनों को जीत लिया, प्राप्त कर लिया। किसने प्राप्त कर लिया? अंग्रेजों ने। इस तरीके से यहां तक आपको देखने को यह मिला कि शायद शुरुआत में अंग्रेज हल्का सा जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन उसके बाद हैदर ने जो किया वो खतरनाक था। हैदर ने उसके बाद अंग्रेजों को चारों तरफ से घेर लिया, और जब अंग्रेजों को चारों तरफ से घेर लिया तो अंग्रेज जो है वो एकदम हड़बड़ा गए कि ये कैसे, मतलब इतनी तेजी से आक्रमण कैसे हुआ। और आगे बढ़ करके इसी हैदर ने अंग्रेजों से प्रत्युत्तर के रूप में हैदर ने अंग्रेजों से मंगलौर छीन लिया। मंगलौर, मंगलौर क्या कर लिया? छीन लिया। किससे छीन लिया? ब्रिटिशर्स से। तो इधर तुमने ये प्रांत लिया और ये बहुत बड़ी जगह थी व्यापारिक कोठियों के रूप में, ये छीन लिया। और इतना ही नहीं, उसके बाद ये हैदर आगे बढ़ा, आगे बढ़ करके ये मद्रास की ओर गया, मद्रास की ओर बढ़ा, और ऑलमोस्ट ऐसा प्रतीत हो रहा था कि ये मद्रास को जीत लेगा। लेकिन उसी समय 4 अप्रैल सत्रह सौ सड़सठ को, 4 अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर को, 69 को अंग्रेजों और Haidar ali के बीच में ये मद्रास की संधि हुई, मद्रास की संधि हुई। इस प्रकार से बड़ी ही कुशलता से Haidar ali ने अंग्रेजों को हरा दिया और अंग्रेजों को न सिर्फ हराया, उनके मद्रास के ऊपर खतरा भी मंडराने लगा। तो आगे जो है मद्रास की क्या हुई, मद्रास की संधि हुई, ट्रीटी ऑफ मद्रास 1769। तो मद्रास की संधि जो है, अब स्वाभाविक सी बात है सिक्सटीन सेवनटीन सिक्सटी नाइन में मद्रास की संधि हुई तो किसके किसके बीच में हुई? Haidar ali और अंग्रेजों के बीच में, अंग्रेजों के बीच ये संधि की गई। और जो ये संधि हुई है, अगर हम इस संधि की बात करें और आगे मैंने मैंने आपको चार आ, कह सकते हैं कि आंग्ल मैसूर युद्ध गिनाने हैं। हालांकि चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद तो मैसूर का लगभग लगभग अंत ही हो गया, मैसूर पे इस तरीके के शासकों का अंत हो गया। तो जो पहले तीन हैं, यानी कि पहला आंग्ल मैसूर युद्ध, दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध और तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध जब होगा तो हर युद्ध के बाद एक संधि होगी और हर संधि ही अगले युद्ध का कारण बनेगी। लेकिन हर संधि में एक चीज कॉमन रहेगी, पहले जीते हुए राज्य जो हैं वो वापस किए जाएंगे। ये चीज आपको ध्यान रखना है, जीते हुए राज्य, जीते हुए राज्य वापस किए गए, वापस किए गए। अब किसने किए? दोनों ने, दोनों ने एक दूसरे के, दोनों ने, ध्यान रखना, दोनों ने क्या किया, एक दूसरे के जीते हुए राज्य। तो जब जीते हुए राज्य वापस किए, इसका मतलब क्या हुआ कि चंगामा और तृणमूली ये Haidar ali को मिल गया वापस, और जो मंगलौर छीन लिया था Haidar ali ने, वो मंगलौर अंग्रेजों को वापस मिल गया। ये सीधा सा मतलब है, इसको समझने में तो कोई खास कठिनाई होगी नहीं। तो ये तो एक कॉमन सी चीज हुई, लेकिन यहां पर जीत जो है Haidar ali की हो रही है, ये ध्यान रखना है, जीत Haidar ali की ओर है। प्रतिष्ठा में वृद्धि किसके होगी? Haidar ali के। दूसरी महत्वपूर्ण जो संधि यहां पर हुई है वो ये हुई है, संकट के समय में, संकट के समय एक दूसरे का साथ देंगे, एक दूसरे का साथ देंगे, ये बात कही गई है। यानी ब्रिटिशर्स और मैसूर जो है आगे जब कभी किसी प्रकार का युद्ध हुआ, क्योंकि Haidar ali जानता था कि अभी मराठा और निजाम जो है हैदराबाद के वो बैठे ही हैं, इसलिए पहले से इसने संधि कर ली कि अब अगर कोई युद्ध होगा, और Haidar ali और अंग्रेज भी जो है हैदराबाद को और मराठों को तो आगे चल के विजित करना ही चाहते थे, तो दोनों ने आपस में संधि की आगे कभी लड़ाई होगी तो हम एक दूसरे का साथ देंगे। और इस संधि में फायदा किसको हुआ, प्रतिष्ठा किसकी बढ़ी, प्रतिष्ठा बढ़ी, प्रतिष्ठा बढ़ी किसकी? Haidar ali की।
अब ये वही Haidar ali है क्या? सोच पा रहे हैं आप? क्या ये वही Haidar ali है जो एक एक आम सैनिक के रूप में भर्ती हुआ था मैसूर सेना में? आज ये मैसूर का भविष्य तय कर रहा है। आज ये विदेशियों को घुटने पे टिका दिया है। अब ये सब चीजें जब होनी शुरू हो गई तो स्वाभाविक सी बात है कि पेशवाओं को और नवाबों को, नवाब जो है हैदराबाद के, उनको ये पसंद नहीं आया होगा। 1771-72 के आसपास माधव राव जो पेशवा थे, 1771 के आसपास अगर हम देखें 1771-72 में पेशवा माधव राव ने माधव राव ने मैसूर पर आक्रमण किया। मैसूर पर क्या कर दिया? आक्रमण किया। और संधि याद कीजिए, संधि यह है कि अगर एक दूसरे के ऊपर कोई संकट आएगा, संकट ही तो है, युद्ध होने जा रहा है, तो ब्रिटिशर्स क्या करेंगे, युद्ध में मैसूर का साथ देंगे। आक्रमण हुआ लेकिन अंग्रेजों ने सहायता की कि नहीं की? अंग्रेजों ने सहायता नहीं की। ठीक है, अब यह पॉइंट आपको यहां से क्लियर हो गया होगा कि ब्रिटिशर्स ने जो है सहायता नहीं करी। सहायता नहीं करने का मतलब यह हुआ कि आपने विश्वासघात किया है, और जब विश्वासघात किया है और ऊपर से दुश्मनों का खतरा है मैसूर को, तो वो अंग्रेजों के इस विश्वासघात को याद रखेगा और यही कारण बनेगा फिर से ब्रिटिशर्स और अंग्रेजों के बीच में युद्ध का। और तब यहां पर हम पढ़ रहे होंगे द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध। क्या पढ़ रहे होंगे? द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध। सही है ना? तो आपने एक तात्कालिक कारण तो यहां पर लगभग लगभग देख ही लिया। सेकेंड anglo mysore war जो हुआ है ये 1780 से लेकर के 1780 से लेकर के 1784 तक हुआ भाई। ठीक है, 1780 से लेकर के 1784 तक हुआ द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध। अब इसके कारण अगर हम आपसे पूछें तो क्या इस कारण में आप ये विश्वासघात नहीं लिखेंगे? स्वाभाविक सी बात है कि लिखेंगे। तो चलिए लिखते हैं। कारण की अगर हम बात करते हैं तो कारण क्या है? कारणों में पहला कारण ये जो हुआ है विश्वासघात, विश्वासघात, इसको तो आप लिख ही लीजिए। एक ये कारण है, पर यही एक कारण नहीं था, कारण और भी थे। ब्रिटिशर्स ने और भी गलतियां करी थी और उस गलती में एक जगह है माहे, माहे में फ्रांसीसी बस्तियां थीं। माहे जगह है, माहे जो है यहां पर फ्रांसीसी बस्तियां थीं, फ्रांसीसी बस्तियां।
और ये फ्रांसीसी बस्तियां और ये जो माहे प्रोविंस है ये मैसूर के अंतर्गत आता था, पर फ्रांसीसी तो मैसूर के दोस्त थे तो उन्हें आपत्ति नहीं थी, लेकिन इसी फ्रांसीसी बस्ती पर अंग्रेजों ने हमला कर दिया। अंग्रेजों का इस पर क्या हुआ? आक्रमण हुआ। और ये जो आक्रमण हुआ ये Haidar ali को बिल्कुल पसंद नहीं आया। क्यों पसंद आएगा? एक तो मित्र पे हमला है, दूसरा माहे प्रोविंस हमारे अंदर आता है, तो हमारे ही प्रोविंस पे तुमने हमला क्यों कर दिया? संधि को फिर तोड़ दिया, फिर से संधि टूट गई। और इधर ये तो अंग्रेजों के द्वारा की गई गलती थी जिससे जिससे मैसूर नाराज था, लेकिन इधर तीसरा कारण अगर हम देखें तो ये कारण Haidar ali के द्वारा दिया गया था अंग्रेजों को। क्या कारण दिया गया था? Haidar ali ने Haidar ali ने त्रिगुट बनाया। Haidar ali ने क्या बनाया? त्रिगुट बनाया। अब ये जो त्रिगुट हुआ, त्रिगुट संघ बनाया, त्रिगुट संघ। अब इस त्रिगुट संघ में एक तो स्वयं यानी कि मैसूर है, दूसरा मराठा है और तीसरा निजाम है। और निजाम जब लिख रहा हूं तो कौन है? हैदराबाद। और जब तक आप मैसूर को पढ़ेंगे ना तब तक कभी ये कभी ये दोनों जो है ये मैसूर के साथ जाते हुए दिखाई देते हैं और कभी ये दोनों जो है अंग्रेजों के साथ जाते हुए दिखाई देते हैं। और आप ये भी महसूस करेंगे कि अगर ये हमेशा से मैसूर के साथ होते तो ये अंग्रेजों के साथ कभी नहीं होते और अंग्रेज कभी भी मैसूर को जीत नहीं पाते। इसका अर्थ ये भी होता कि अंग्रेज कभी भी मराठा और निजाम को नहीं जीत पाते, इसका अर्थ ये भी होता। लेकिन ये जो त्रिकुट बना, ये जो संयुक्त मोर्चा बना, ये अंग्रेजों को ठीक रास नहीं आया। और क्योंकि यहां पर इस तरीके की बस्तियों पर इसने कब्जा करना शुरू कर दिया था ब्रिटिशर्स ने, इसीलिए तकरीबन 1780 में Haidar ali ने बहुत बड़ी विशाल सेना लेकर के, तकरीबन 100 तोपे तोप वगैरह लेकर के कर्नाटक पे हमला कर दिया। और कर्नाटक पे हमला करके वहां पर वहां का जो कर्नाटक का नवाब था उसको पराजित कर दिया और पराजित करके कर्नाटक को कैप्चर करने का प्रयास किया। वहां का नवाब भागा और भाग करके मद्रास पहुंच गया। और मद्रास किसका है? ब्रिटिशर्स का है। मद्रास किसका है? ब्रिटिशर्स का है। तो ये ब्रिटिशर्स से सहायता मांगने आएंगे, यानी कर्नाटक ब्रिटिशर्स से सहायता मांगने आ रहा है। इसका मतलब अब अंग्रेजों को यहां पे फिर से इन्वॉल्व होना पड़ेगा और अंग्रेज इन्वॉल्व हुए। और इस तरीके से जो चतुर्थ द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध है उसकी जो शर्तें थी, उसके जो कारण थे वो यहां पर हमने आपको बताए। अब देखते हैं, अब जो द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ इसका नेतृत्व किसने किया? नेतृत्व इसको लीड कौन कर रहा है, अगर हम इसकी बात करते हैं तो दो चीजें हमको यहां पर ध्यान रखनी है। एक तो ये बात, इसमें दो दो तरीके के लीडर हमको देखने हैं। एक नाम है हेक्टर मुनरो, एक नाम यहां पर है हेक्टर मुनरो। ये उस समय मद्रास का गवर्नर है, तो ये मद्रास से अगर हम देखें तो आक्रमण करने के लिए मैसूर की ओर बढ़ेगा, Haidar ali की ओर बढ़ेगा। और दूसरा है कर्नल वेली, एक और है कर्नल वेली, ये गुंटूर से अपनी सेना लेकर के Haidar ali के खिलाफ लड़ेगा, Haidar ali की ओर बढ़ेंगे दोनों। और Haidar ali क्या करेगा, ये दोनों जो है किसके खिलाफ लड़ने आ रहे हैं, Haidar ali के खिलाफ। और Haidar ali ने अपनी सेना जो है वो लगा दी गुंटूर के पीछे, कर्नल वेली के पीछे। कर्नल वेली जो है युद्ध छोड़ करके भाग गया, और कर्नल वेली के भागने के बाद ये हेक्टर मुनरो के पीछे पड़ा और हेक्टर मुनरो भी मद्रास वापस भाग गया। मतलब यहां पे युद्ध हुआ और इस तरीके से वेली और ये जो कर्नल वेली और जो हेक्टर मुनरो है ये एक तरीके से भाग गए। ये दोनों क्या हुए, जब आमना सामना हुआ तो ये भाग गए। और ये कायरतापूर्ण विवरण जब वॉरेन हेस्टिंग्स जो समय बंगाल का गवर्नर जनरल था उसको जब सुनाई पड़ा तो उसे बहुत खराब लगा, अच्छा इस तरीके की चीज हुई। तो उसने अपने सेनापति को भेजा, जाओ युद्ध करो। उसकी अध्यक्षता में एक सेना तैयार करी गई। ये अब अब जो सेना भेज रहा है वो कौन भेज रहा है, वॉरेन हेस्टिंग्स भेज रहा है, वॉरेन हेस्टिंग्स। और वॉरेन हेस्टिंग्स ने किसके अध्यक्षता में, आयरकूट की अध्यक्षता में, आयरकूट, आयरकूट जो है अध्यक्षता करेगा सेना की, और सेना भेजी गई दक्षिण। और ये बैठे हुए थे, ये बैठे हुए हैं बंगाल में, बंगाल का गवर्नर जनरल है। वहां से सेना तैयार करके आयरकूट आता है, आयरकूट आक्रमण करता है Haidar ali के ऊपर और Haidar ali इस युद्ध में हार जाता है। और हार करके 1781 में ये अटैक होता है और दो जगहें हैं जो आयरकूट जो है वो Haidar ali से छीन लेता है। एक तो पोर्टोनोवा है और दूसरा है विलिनोर। पोर्टोनोवा और विलिनोर।
ये दो जगहें जो है आयरकूट को मिल जाती हैं, आयरकूट जीत जाता है। किसकी जीत हुई एक तरीके से? ये अंग्रेजों की, ठीक है। ये जीत किसकी हो गई? अंग्रेजों की। Haidar ali से ये दो प्रांत जो है वो छीन लिए गए। पर कोई बात नहीं, अभी भी धैर्य है। पहले भी पहले भी Haidar ali हारा था, लेकिन अंत में पक्ष में किसके गया था? Haidar ali के ही पक्ष में युद्ध गया था। यहां पर भी आप देख सकते हैं शुरुआत में तो ये छोटे मोटे थे, इनको भगा दिया Haidar ali ने, और जब भगा दिया तो आयरकूट आया वारेन हेस्टिंग्स के कहने पर। आयरकूट बड़ी से केंद्रीय सेना लेकर के आया था और पोर्टोनोवा और वेल्लोर जो है वो छीन ले गया हैदर से। लेकिन भाई छीन ले गया तो यहां पर एक विचार आपके मन में शायद आ रहा होगा, और नहीं आ रहा है तो मैं आपके मन में विचार डाल देता हूं। जब ये पास के दो सेनानी अपनी बड़ी सेना लेकर के Haidar ali से हार जाते हैं तो दूर से भेजा हुआ वॉरेन हेस्टिंग का आयरकूट आखिर दक्षिण में आकर के कैसे जीत जाता है? और यहां यह भी ध्यान रखने की आवश्यकता है कि Haidar ali कोई सामान्य व्यक्ति नहीं रह गया है अब, जैसा कि उसका शुरुआती जीवन है। तो क्या विशेष कारण था जिसकी वजह से आयरकूट को जीत हासिल हुई? तो आयरकूट की जीत के कारण में अगर हम एक कारण लिखें तो एक सबसे बड़ा कारण हमको यहां पर देखने को मिलेगा। अगर हम आयरकूट की जीत का कारण ढूंढें, जीत का कारण, तो उस आयरकूट की जीत के कारण में एक संधि का विशेष योगदान है, और वो संधि है सालबाई संधि। अब सालबाई संधि मैं यहां पर नहीं पढ़ाने जा रहा हूं, लेकिन आप लोगों को यह इंगित कर देना चाहता हूं कि आप इसको अगर बहुत अच्छी तरीके से समझना चाहते हैं तो एक बार सालबाई की संधि में क्या-क्या हुआ ये देख लीजिएगा। लेकिन मैं आपको ऊपर ऊपर बता देता हूं कि सालबाई की संधि जो है वो किस तरीके से हुई। सालबाई की संधि जो है वो मराठा और वॉरेन हेस्टिंग्स के बीच में हुई, और ये जो संधि हुई मराठा और वॉरेन हेस्टिंग्स की, उसमें मराठों को वॉरेन हेस्टिंग्स का साथ देना पड़ा। मैं शॉर्ट में थोड़ा सा बता रहा हूं, बाकी सालबाई की संधि बड़ी विशेष है। मराठों के पांच अलग अलग अंग हैं, अलग अलग तरीके से वॉरेन हेस्टिंग्स ने इनके ऊपर कब्जा किया था, तो उसको हम लोग बाद में पढ़ेंगे। लेकिन ये जो मराठा हैं, ये जो मराठा हैं जो वॉरेन हेस्टिंग्स के साथ में संधि कर रहे हैं, इस संधि का असर ये हुआ कि वो जो अभी आपने देखा था यहां पर पहले पहले क्या कर ला था, कर दिया था, त्रिगुट बना लिया था Haidar ali ने, और इसी त्रिगुट के कारण आप देख सकते हैं कि इनको पराजित किया गया और ये भाग गए। लेकिन वो त्रिगुट यहां काम नहीं आया क्योंकि मराठे जो है वो इस सालबाई की संधि के कारण साथ नहीं दे पाए, साथ नहीं दिए। किसका? मैसूर का।
और इतना ही नहीं, सालबाई की संधि के साथ साथ वॉरेन हेस्टिंग्स ने एक और काम किया। वॉरेन हेस्टिंग्स ने, अब आप कहेंगे सर मराठे ने साथ नहीं दिया या मराठों ने साथ नहीं दिया तो हैदराबाद को देना चाहिए था, त्रिकुट में तो वो भी शामिल थे, तो हैदराबाद ने साथ क्यों नहीं दिया? क्योंकि हैदराबाद को, हैदराबाद को गुंटूर जिला, गुंटूर का जो प्रांत है वो अंग्रेजों ने दे दिया था, अंग्रेजों ने दिया, और इस शर्त पर दिया कि आप आगामी युद्धों में मैसूर का साथ नहीं देंगे, तो इन्होंने भी साथ नहीं दिया। और इस तरीके से Haidar ali जो है वो अकेला पड़ गया और इसी कारण से आयरकूट जीत गया। आयरकूट जीत गया, मराठे और निजाम सहायता नहीं दे पाए। युद्ध अभी खत्म नहीं हुआ है, युद्ध में शुरुआती आपको जीत देखने को मिल रही है। मैंने आपको बताया कि जीत मिली है, मैसूर पे कब्जा नहीं हो गया। मैसूर के कुछ क्षेत्र हैं पोर्टोनोवा और वेलिनोर, इन पर जो है आयरकूट ने सफलता हासिल कर ली थी। युद्ध अभी चल रहा था, लेकिन 6 दिसंबर सन 1782 को, 6 दिसंबर सन 1782 को Haidar ali की मृत्यु हो गई। Haidar ali की मृत्यु हो गई। और Haidar ali की मृत्यु के बाद आपको लगेगा कि भाई अब तो गेम आसान हो गया ब्रिटिशर्स के लिए, पहले ही सहायता नहीं हुई थी, दो क्षेत्र हारे थे, अब तो ये मर भी गए। लेकिन ऐसा नहीं है। इस युद्ध को जारी रखा इसके बेटे Tipu Sultan ने, और 1783 में उसने बदनौर प्राप्त कर लिया। आगे कौन आया? टीपू। और इसने 1783 में क्या किया? बदनौर जो प्रोविंस था, बदनौर, बदनौर पर कब्जा कर लिया। किसने कब्जा कर लिया? Tipu Sultan ने। यानी कि एक बार फिर से मैसूर का जो पड़ला, पड़ला है वो भारी हो रहा है। और इसके बाद बदनौर के बाद वो आगे बढ़ा और आगे बढ़ करके वो मंगलौर की तरफ गया, मंगलौर की तरफ आगे बढ़ा। अब जरा मंगलौर को फिर से याद कीजिए, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध में मंगलौर जीत लिया था Haidar ali ने, ये देखिए जीत लिया था, छीन लिया था। लेकिन जब मद्रास की संधि हुई तो इस मद्रास की संधि में आपने देखा कि जीते हुए राज्य वापस करने पड़े, क्षेत्र वापस करने पड़े, यानी मंगलोर जो है वो फिर से ब्रिटिशर्स के पास चला गया था। और इसी मंगलोर की तरफ अब ये आगे बढ़ रहा है, मंगलोर की तरफ। कौन? Tipu Sultan, Haidar ali का बेटा। और जब ये मंगलोर की तरफ आगे बढ़ा तो इस मंगलोर को बचाने के लिए अंग्रेजों ने इसी समय, अंग्रेजों ने इसी समय क्या किया?
मैसूर पर हमला कर दिया। मैसूर पर आक्रमण, मैसूर पर आक्रमण का मतलब मैसूर की जो राजधानी थी श्रीरंगपट्टनम, उस श्रीरंगपट्टनम पे हमला कर दिया। और कुछ क्षेत्र जो थे इस दौरान फिर से अंग्रेजों ने जीत लिए, जिसमें पालघाट और कोयम्बटूर शामिल था। ठीक है, अंग्रेजों ने क्या किया, पालघाट और कोयम्बटूर जो था ये जीत लिया। किसने जीत लिया? अंग्रेज इस पर जो है कब्जा कर लिए, अंग्रेजी कब्जा हो गया इस पर, अंग्रेजी कब्जा हो गया। अब देखिए, मतलब एक तरीके से कभी ये पलड़ा नीचे हो रहा है, कभी वो पलड़ा, तो दोनों पलड़े जो हैं वो ऊपर नीचे हो रहे हैं बार बार। कौन जीत रहा है ये पता नहीं चल रहा है, कभी वो हावी हो जा रहा है, कभी ये हावी हो जा रहा है। और क्योंकि ये मंगलौर की तरफ आगे बढ़ा था तो भले ही ये <clears throat> मैसूर की तरफ पालघाट और कोयम्बटूर को जीतने में सफल हो गए हों, लेकिन अंग्रेजों को एक खतरा महसूस हो गया था कि युद्ध और दिन चला तो भले ही कुछ भी हो, लेकिन ये मंगलौर चला जाएगा हाथ से। और इसीलिए आगे चल करके इस युद्ध की समाप्ति मंगलौर की संधि से होती है। किससे होती है? मंगलौर की संधि सत्रह सौ चौरासी में। ठीक है, सत्रह सौ चौरासी में मंगलौर की संधि होती है और मंगलौर की संधि मार्च में, मार्च सत्रह सौ चौरासी में ये संधि होती है। और इसमें Tipu Sultan जो है और जॉर्ज मैकर्टनी जो है, टीपू और जॉर्ज मैकर्टनी या मैं मैकार्टनी, इन दोनों के बीच में क्या हो जाता है, ये संधि होती है। अब ये जॉर्ज मैकार्टनी कौन है? ये जो है आ, आ, ये मद्रास का जो है गवर्नर था, मद्रास का गवर्नर बन गया था। पहले मद्रास का गवर्नर कोई और था क्योंकि वो हार गया। आप देख सकते हैं हेक्टर मुनरो, वो यहाँ से, अब उसके बाद जो है मद्रास का गवर्नर जॉर्ज मैकार्टनी है और इन दोनों के बीच में संधि हुई। फिर दूसरी, दूसरा युद्ध है तो दूसरी संधि है, और दूसरी संधि है तो फिर मैं आपको याद दिलाऊंगा कि संधि में पहला संधि तो हर बार यही हो रहा है कि विजित प्रदेश क्या कर दें, वापस कर दें। तो पहली संधि, पहला जो हुआ है संधि में पहला जो शर्त तय हुई है, विजित प्रदेश क्या होंगे, विजित प्रदेश वापस होंगे। दूसरा, युद्धबंदी जो हैं, युद्धबंदी जो बनाए गए हैं उन्हें रिहा किया जाए, रिहा किया जाएगा। दूसरी संधि ये रही, दूसरी शर्त ये रही। और तीसरी शर्त जो थी विस्मित कर देने वाली होगी शायद आपको कि इसमें फिर से वादा किया गया कि पुनः पुनः दोनों ने पुनः दोनों ने एक दूसरे का एक दूसरे का साथ देने का वादा किया, साथ देने का वादा किया, जैसा कि पहली संधि के साथ किया गया था। तो ऑलमोस्ट ये भी जो है उसी तरीके की थी। युद्धबंदी रिहा हो जाएंगे, जीते हुए प्रोविंसेस वापस कर दिए जाएंगे। फिर से आश्वासन दिया गया mysore को कि हम mysore का साथ देंगे। और आप बताइए Tipu Sultan ने क्या खोया? लेकिन इतनी बड़ी सेना लेकर के, मराठों को अपनी तरफ करके, नवाबों को अपनी तरफ मिला करके भी अंग्रेज Tipu Sultan को जीत नहीं पाए। तो इन सब से एक बार फिर से Tipu Sultan की जो प्रतिष्ठा है, Tipu Sultan जो है इसकी प्रतिष्ठा में वृद्धि हुई। ठीक है, जैसे कि पहले आपने देखा था इनके पिता की प्रतिष्ठा में वृद्धि हुई थी, और प्रतिष्ठा में यह वृद्धि वॉरेन हेस्टिंग्स को कतई पसंद नहीं है। वॉरेन हेस्टिंग्स को ये चीजें, ये शर्तें बिल्कुल पसंद नहीं आई, और इसी वजह से उसने, या यूं कह सकते हैं कि यही नापसंदगी ही अगले तीसरे mysore युद्ध का, तीसरे आंग्ल mysore युद्ध का कारण बना। तीसरे आंग्ल mysore युद्ध का कारण बन गया। अब तीसरा आंग्ल mysore युद्ध जो है वो किस तरीके से हो गया, जरा उसको समझिए। तृतीय आंग्ल mysore युद्ध, तृतीय आंग्ल mysore युद्ध, अब हम इनकी बात करेंगे। अगर हम तीसरे आंग्ल mysore युद्ध की के मतलब स्थितियों को देखें तो करीब 1790 से लेकर के 1793 के आसपास ये युद्ध चला है। और ये तीसरा युद्ध भी आप देखेंगे कि किसके पक्ष में आने वाला है, थोड़ी देर में ही देखेंगे आप। लेकिन इसका एक प्रमुख कारण आपको मैंने पहले ही बता दिया, और वो प्रमुख कारण क्या था? प्रमुख कारणों में पहला कारण क्या लिखेंगे आप? वॉरेन हेस्टिंग्स, हेस्टिंग्स को जो द्वितीय युद्ध की जो संधियां थीं, युद्ध की संधि, ये पसंद नहीं थी, क्योंकि इस प्रकार की संधि से Tipu Sultan की जो कह सकते हैं कि जो प्रतिष्ठा है उसमें वृद्धि हो रही थी, उसका सम्मान बढ़ रहा था, थोड़ा बहुत हारने के पश्चात भी, बाद भी। अब यहां पर एक घटना और घटित होती है। दूसरा कारण भी मैं आपको यहां पर लिख करके दे देता हूं। एक जगह थी त्रावणकोर, ये भी दक्षिण भारत में, जिसको आप केरल प्रोविंस के आसपास मान सकते हैं, त्रावणकोर। आगे चल के त्रावणकोर भी थोड़ा सा स्वतंत्र होगा। त्रावणकोर जो है ये अंग्रेजों के संरक्षण में था। त्रावणकोर को संरक्षण किसने दिया था? अंग्रेजों द्वारा संरक्षित था ये, अंग्रेजों द्वारा संरक्षित। अब अंग्रेजों द्वारा संरक्षित था, लेकिन यहां पर व्यापारिक अधिकार जो था वो आपको डचों को मिला था। यहां पर व्यापारिक अधिकार का जो इंटरफेयर है वो डचों का हो रहा था, यह हुआ था। और आपको मालूम है कि डचों पर नियंत्रण ब्रिटिशर्स पहले कर चुके थे। इसी त्रावणकोर के राजा ने डचों से कुछ सीमांत प्रांत खरीदे, सीमांत प्रांत खरीदे। किससे खरीदे? डचों से। किसने खरीदे? त्रावणकोर के राजा ने। और त्रावणकोर जो है वो किसके द्वारा संरक्षित है? ब्रिटिशर्स के द्वारा संरक्षित है। स्वाभाविक सी बात है कि अंग्रेजों ने, ऐसे समझ लीजिए कि अंग्रेजों ने डचों से कुछ व्यापारिक जो केंद्र थे वो खरीद लिए। अब उस पर आप कारण क्यों बनाना चाहते हैं इसको? कारण ये था, कारण किस प्रकार से बना कि जो भी ये सीमांत प्रांत खरीदे गए थे इस पर टीपू का कहना था, टीपू के अनुसार ये त्रावणकोर के क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आते थे, ये, ये जो है Tipu Sultan के अनुसार ये मैसूर प्रांत के अंतर्गत थे, यानी कि इस पर अधिकार जो था, इन क्षेत्रों पर जो अधिकार था ये मैसूर का था और मैसूर के अधीन थे। और इसलिए आप अंग्रेजों को या मतलब जो है खरीद करके डचों से खरीद खरीदने खरीदने का काम आप ये नहीं कर, खरीद फरोख्त जो है नहीं कर सकते थे। तो ये सीधी सी बात है कि आप डच होकर के आप इस तरीके की चीजें बेच नहीं सकते। और ये एक कारण बना। और दूसरा कारण मैंने आपको यहां पर लिखा हुआ है, दो कारण आपको मैंने आपको बताए कि ये तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के कारण ये बने, ये प्रमुख कारण के तौर पर बने। इसके अलावा त्रावणकोर जो है उसने थोड़े बहुत और भी अपराध कर रखे थे। पहला तो यही अपराध मैंने आपको गिनाया कि भाई ये जगहें हमारी हैं, इसे आप ना दीजिए, इसे वापस कर दीजिए। वापस करने को कहा, और वापस करने को जब कहा तो त्रावणकोर का जो राजा था उसने क्या कर दिया, मना कर दिया।
कि भाई ये नहीं हम वापस करेंगे और ये हमारे क्षेत्र में आता है। दूसरी बार ये थी कि त्रावणकोर ने त्रावणकोर ने मैसूर के कुछ दुश्मन थे, मैसूर के कुछ अपराधी थे, अपराधी, उन अपराधियों को शरण दे दी थी। ठीक है, कुछ अपराधी थे जिनको इन्होंने क्या कर दी थी, शरण दे दी थी, तो यह भी एक कारण बन गया। और ये सब कारण मिला जुला करके Tipu Sultan ने त्रावणकोर पे हमला कर दिया। टीपू ने क्या किया, त्रावणकोर पर हमला हुआ। अब ये एक और कारण था। तो ये दो तीन जो कारण आपको देखने को मिल रहे हैं, ये जो दो तीन चार कारण आपको देखने को मिल रहे हैं, उसमें ये कॉन्टेम्प्ररी कॉज हो गया। और क्योंकि टीपू ने त्रावणकोर पर हमला कर दिया है और त्रावणकोर ब्रिटिशर्स द्वारा संरक्षित है, तो मतलब आपने अंग्रेजों पे हमला कर दिया, अंग्रेजों का मित्र था त्रावणकोर, तो स्वाभाविक सी बात है कि आगे चल करके ब्रिटिशर्स ने युद्ध घोषित कर दिया। और उस समय ब्रिटिश गवर्नर जो था वो था कॉर्नवालिस। कॉर्नवालिस जो था उसने मौका देख करके युद्ध की क्या कर दी, युद्ध की घोषणा कर दी। युद्ध की घोषणा का मतलब यही हो गया कि अब तो भाई खुला युद्ध होगा, तुमने तो सीधे तौर पर हमारे त्रावणकोर यानी हम पे ही हमला कर दिया है, अस्तित्व पे हमला कर दिया। और एक बार फिर से जो है सत्रह सौ नब्बे के आसपास ऐसी स्थितियां बनी कि भाई फिर से Tipu Sultan और अंग्रेज जो है आमने सामने हुए। और मैंने आपको बताया कि दो तीन चीजें जो कॉमनली आपको आंग्ल मैसूर युद्ध में याद रखनी है। जब भी युद्ध होगा तो फिर से वो दो एंगल ओपन होंगे, हैदराबाद और हैदराबाद और मराठा। अब इनका क्या होगा, ये किसकी तरफ जाएंगे फिर से, अभी किसका साथ देंगे। पहला वाला हुआ था तो पहले साथ देने की बात करी थी, दिए नहीं थे। दूसरा वाला हुआ था तो साथ देने की बात करी थी, लेकिन वॉरेन हेस्टिंग्स ने फंसा दिया था इन लोगों को, तो ये साथ नहीं दे पाए थे। तीसरा जब युद्ध हुआ तो अंग्रेजों ने 1790 में जून में ही मराठों के साथ में, अब देखिए क्या हुआ, जून 1790 में मराठा और जुलाई 1790 में जो निजाम है हैदराबाद का, इनके साथ मैत्री संधि करी है। मैत्री संधि का मतलब ऐसी संधि जो बिना युद्ध के करी गई हो, आपस में दोस्ती यारी करते हुए कुछ आपस में मेमोरेंडम जो है वो साइन किए गए हों, तो मैत्री संधि हुई। और जनरल मिडोज जो है वो इस युद्ध का नेतृत्व करने के लिए आया। ये थर्ड है जनरल मिडोज। जनरल मिडोज जो है वो इसका युद्ध का क्या कर रहा था, नेतृत्व कर रहा था। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध में अगर हम देखें अब ये जो मैत्रीपूर्ण संधि थी वो ब्रिटिशर्स के लिए थोड़ी फ्रूटफुल हुई। मैसूर पर इन लोगों ने मिलकर के क्या कर दिया, मैसूर पर आक्रमण किया। मैसूर पर क्या हुआ, आक्रमण हुआ। और फिर वही बात है कि मैसूर पर आक्रमण का मतलब आपने श्रीरंगपट्टनम के ऊपर हमला कर दिया है। लेकिन जनरल मिडोज का जो ये आक्रमण है, ये आक्रमण असफल हो गया और एक बार फिर से Tipu Sultan की प्रतिष्ठा में वृद्धि हो गई। और ये बात जैसे पिछली बार जब Tipu Sultan की प्रतिष्ठा में वृद्धि हुई थी तो वॉरेन हेस्टिंग्स को पसंद नहीं आई थी, उसी तरीके से कॉर्नवालिस को भी ये शर्त जो है पसंद नहीं आई, मतलब बेइज्जती हो गई एक तरीके से। और इसीलिए दिसंबर 1790 में कॉर्नवालिस ने नेतृत्व किया। तो पहला नेतृत्वकर्ता ये है और दूसरा नेतृत्वकर्ता कॉर्नवालिस स्वयं है। ठीक है, इसने भी नेतृत्व किया है। ठीक है, कब किया है? तकरीबन दिसंबर 1790 के आसपास। और ये एक संयुक्त सेना को लेकर के श्रीरंगपट्टनम की ओर आगे बढ़ता है और 1791 में टीपू को पराजित कर देता है। ठीक है, ये किस तरफ बढ़े? श्रीरंगपट्टनम की तरफ, श्रीरंगपट्टनम की ओर बढ़ा और टीपू जो है क्या हो गया इसमें, टीपू पराजित हो गया। ठीक है, टीपू पराजित हो गया 1791 में। अब टीपू पराजित तो हुए, लेकिन एक संयोग इसी तरह में काम आया और वो संयोग ये था कि कॉर्नवालिस की जो सेना थी इसके पास में युद्ध सामग्री जो थी, युद्ध सामग्री, ये युद्ध सामग्री खत्म हो गई। और स्वाभाविक सी बात है कि इसकी भनक Tipu Sultan के पास पहुंची होगी और स्वाभाविक सी बात है कि कॉर्नवालिस ने महसूस किया होगा कि एक बार फिर से जो है हार सकते हैं। हालांकि अंग्रेजों ने आगे बढ़ करके दो और दुर्ग थे, देवली करके है और कोई बुलीहट, याद नहीं आ रहा है, शायद बुलीपुर करके कोई जगह है, वहां उन दुर्गों पर कब्जा कर लिया। मतलब थोड़ा और आगे बढ़ करके अंग्रेजों ने फिर से कब्जा कर लिया। और फाइनली जब ये पीछे हटा था, यहां से युद्ध सामग्री खत्म हुई, पीछे हटा, फिर से चीजों को रिकंस्ट्रक्ट किया, दो और राज्यों को कॉर्नवालिस ने जीता और जीतने के बाद Tipu Sultan से जो दो प्रांत मैंने अभी आपको बताया, देवली और बुलीपुर जो था या बलीपुर जो था, वो छीन लिया गया। और जनवरी 1792 में, इंपॉर्टेंटली जनवरी 1792 में जनवरी सत्रह सौ बानवे में अंग्रेज, इनके साथ इनके साथ मराठा और इनके साथ जो निजाम था, इन लोगों ने फिर से जो है, अब ये पहले ही साथ दे चुके हैं ना, इन्होंने आक्रमण किया। और जब ये संयुक्त आक्रमण हुआ तो इस संयुक्त आक्रमण के बाद, संयुक्त रूप से जब ये आक्रमण हुआ तो इस संयुक्त आक्रमण के बाद फाइनली Tipu Sultan हारा। टीपू अंततः जो है क्या हो गया, अंततः हार गया। और जब टीपू अंततः हार गया तो इसने आत्मसमर्पण कर दिया, आत्मसमर्पण किया। और जब टीपू ने आत्मसमर्पण किया तो स्वाभाविक सी बात है कि आत्मसमर्पण के बाद में फिर से संधियां हुई, और जो अब अगली संधि हुई वो संधि कहलाई श्रीरंगपट्टनम की संधि। श्रीरंगपट्टनम की संधि, ठीक है, ये श्रीरंगपट्टनम की संधि जो है वो शुरू हुई। तो ये श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई भाई मार्च सत्रह सौ बानवे में, और मार्च सत्रह सौ बानवे में जो श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई, ये अभी तक अगर आप देखें सत्रह सौ इकसठ से लेकर के जब से Haidar ali ने mysore राज्य को सुव्यवस्थित किया और उसके बाद से आंग्ल mysore युद्ध होने जो शुरू हुए, उसमें पहली बार ऐसा है कि जो संधि हो रही है वो mysore की तरफ से थोड़ा सा थोड़ी शर्मनाक है। क्यों शर्मनाक है? क्योंकि इस संधि की शर्तों के अनुसार तीन करोड़ रुपए, तीन करोड़ रुपए युद्ध का हर्जाना, युद्ध का हर्जाना भरना पड़ा। किसको भरना पड़ा? टीपू को। टीपू ने भरा। अब ये लिखना कोई जरूरी नहीं है, आपको मालूम ही है। हर्जाना देना पड़ा अंग्रेजों को। इसके अलावा टीपू का यानी कि mysore का आधा राज्य, आधा राज्य ये भी देना पड़ा ब्रिटिशर्स को। आधे राज्य जो है वो देने पड़ गए ब्रिटिशर्स को भाई। और इसमें आप देखेंगे तो मालाबार जो क्षेत्र है, मालाबार रीजन जो है, और इसके अलावा बारह महल है, कुर्ग है, डिंडीगुल है, ये सब अंग्रेजों के पास चला गया। अच्छा, एक चीज और ध्यान रखनी है, यहां पर आप यहां पर आप देखोगे तो ये संयुक्त सेना आई थी अंग्रेज, मराठा और निजाम की। तो ये जो संयुक्त सेना है ये क्या करेगी, किस शर्त पर आ रही है कि जो भी इसने कहा कि भाई कॉर्नवालिस ने कहा कि ठीक है ऐसा करो, हम लोग मिलकर के आक्रमण करते हैं और जो भी फायदा होगा उसको हम लोग आपस में बांटेंगे। तो आपस में बांटने की जब बात करी गई ना, तो ये जो हर्जाना आया तीन करोड़ रुपए का हर्जाने की बात करी गई, इसको जो है तीन हिस्सों में बांट लिया गया, इसका तीन हिस्सा किया गया, तीन हिस्सों में इसको बांट लिया गया और तीन हिस्सों में बांट लिया। और उसके अलावा जो कुछ क्षेत्र हैं, आधा राज्य देना पड़ा तो कुछ क्षेत्र जैसे मैंने आपको बताया कि, अच्छा एक चीज और है, क्षेत्रों के बारे में लिखेंगे। अब ये हर्जाना एक साथ तीन करोड़ रुपए टीपू नहीं जब दे पाया तो अंग्रेजों ने एक शर्त रखी है, एक रियायत रखी, और रियायत ये थी कि जब तक ये हर्जाना नहीं भरा जाएगा तब तक टीपू के दो बेटे थे उनको गिरफ्तार करके रखा गया, अब्दुल खालिक अब्दुल खालिक और दूसरा बेटा जो था वो मुइजुद्दीन था, मुइजुद्दीन ऐसे करके कुछ था। इन दोनों को क्या बना लिया गया, बंधक बना लिया गया। जब हर्जाना भर दोगे तो छोड़ देंगे। खैर, अभी जो आधा राज्य आया है इस राज्य को अंग्रेजों ने, मराठों ने और जो नवाब था हैदराबाद का उसने बांट लिया। बांटा कैसे? मालाबार का रीजन, बारह महल का रीजन, मालाबार, बारह महल, कुर्ग, डिंडीगुल, ये सारे रीजन जो है वो किसको मिले? अंग्रेजों को मिले। ब्रिटिशर्स ने अपने पास रख लिए। इसके अलावा उत्तरी पश्चिमी जो प्रांत था, उत्तरी पश्चिमी प्रांत, उसमें एक जगह थी धारवाड़। अब ये किसको मिली होगी? नॉर्थ वेस्ट की बात हो रही है तो नॉर्थ वेस्ट की तरफ जो लोग रहे होंगे उनको दिया होगा। कौन था उधर? मराठे थे, तो मराठों को दे दिया। तो धारवाड़ जो है ये मराठों को मिल गया इस युद्ध के बाद में। और उत्तर, ये पश्चिमी है, और अगर हम उत्तर पूर्व की बात करते हैं, नॉर्थ ईस्ट की बात करें, तो नॉर्थ ईस्ट की तरफ कौन है? नॉर्थ ईस्ट की तरफ जो है ये निजाम है, हैदराबाद है। तो कर्नूल जो है, कर्नूल जो है ये किसको मिल गया? ये मिल गया निजाम को।
ये किसको मिल गया भाई? ये निजाम को मिल गया। इस तरीके से ये जो श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई, ये हर तरह से अगर आप देखेंगे तो Tipu Sultan के लिए ही कष्टकारी थी और ये अभी तक होने वाली संधियों में पहली ऐसी संधि है जो अपमानजनक लग रही है। स्वाभाविक सी बात है कि अपना आधा राज्य देने के बाद Tipu Sultan चैन से तो नहीं बैठा होगा, बेचैन था और वैसे भी वो अंग्रेजों का बिल्कुल घोर शत्रु बन चुका था और इतना शत्रु कि वो भारत से ब्रिटिशर्स का नामो निशान मिटा देना चाहता था। लेकिन इस संधि के बाद, इस युद्ध के हार जाने के बाद उसकी शक्ति जो थी, mysore की जो शक्ति थी, वो काफी हद तक कम हो चुकी थी, क्योंकि बड़ी मात्रा में धन और राज्य की हानि हुई थी। इसलिए जो चतुर्थ आंग्ल mysore युद्ध होगा वो 1799 में उसका परिणाम परिणाम में आएगा। चतुर्थ आंग्ल mysore युद्ध, चतुर्थ आंग्ल mysore युद्ध जो है ये हुआ 1799 में। और ये युद्ध क्यों हुआ? इसीलिए कि जो तीसरी जो आंग्ल mysore युद्ध हुआ था उसमें जो बातें हुई वो बर्दाश्त के काबिल नहीं थी Tipu Sultan के लिए। अब कैसे वो अपनी सेना को फिर से तैयार करे, और सेना को तैयार करने के लिए एक तो राज्य क्षेत्र भी छोटा हो गया था, दूसरा सेना को तैयार करने के लिए पैसे भी नहीं थे, तो उसने फिर से कूटनीति का सहारा लिया और सहारा लेकर के विदेशी विदेशी संबंध जो थे, विदेशी संबंध जो हैं उनको मजबूत करने का प्रयास किया और इसी दृष्टिकोण से मजबूत करने का प्रयास, और इसी दृष्टिकोण से उसने कुछ दूसरे शासकों के साथ हाथ मिलाना शुरू किया। वहां पर अपने राजदूत भेजे, जैसे फारस को अपने साथ मिलाने का प्रयास किया, काबुल जो था उसको अपने साथ मिलाने का प्रयास किया, मॉरिशस जो कि फ्रांसीसी बस्ती थी इसको अपने साथ मिलाने का प्रयास किया और एक संयुक्त सुदृढ़ सेना जो है वो तैयार करने का ये इसको अपेक्षा हुई। मॉरिशस ने बढ़ चढ़ के कह सकते हैं कि साथ दिया, फ्रांसीसी जो थे उन्होंने बहुत बढ़ चढ़ के साथ दिया। फ्रांसीसी जो थे उन्होंने तमाम सारे फ्रांसीसी जो थे वो mysore की सेना में शामिल हो गए। Tipu Sultan जो है वो फ्रांसीसी प्रजातंत्र का सदस्य हो गया, फ्रांसीसी रिपब्लिक का हिस्सा हो गया, अपने आप को सिटीजन टीपू के नाम से, नागरिक टीपू के नाम से बुलाने लगा। तो ये सारी सिचुएशन जब बननी शुरू हुई इन सब चीजों की, अब आप इसके कारण अगर ढूंढेंगे तो क्या कारण आपको मिलेंगे? इस जो चौथा आंग्ल mysore युद्ध उसमें कारण क्या कारण है? जो श्रीरंगपट्टनम की संधि है, श्रीरंगपट्टनम की अपमानजनक संधि, अपमानजनक संधि, ये इसका कारण है। दूसरा, टीपू द्वारा फिर से फ्रांसीसियों की तरफ, फ्रांसीसियों की तरफ झुकाव, टीपू फ्रांसीसी मित्रता, और इसको मजबूत होने देना ब्रिटिशर्स बिल्कुल नहीं चाहते थे। स्वाभाविक सी बात है कि उस समय जो गवर्नर जनरल है लॉर्ड वेलेजली, लॉर्ड वेलेजली, ये क्या करेगा, ये लॉर्ड वेलेजली इससे पहले कि विदेशी सहायता Tipu Sultan को मिल पाए, ये फिर से निजाम और मराठों को अपने साथ में रखेगा। लॉर्ड वेलेजली ने निजाम को और मराठों का फिर से साथ लिया, ठीक है, यहां पर। और देख सकते हैं हर युद्ध में यहां पर इंपॉर्टेंस हो रही है निजामों और मराठों की। इसमें तमाम सारे कह सकते हैं लोग इसमें शामिल हुए इस युद्ध में, जैसे कि हैरिसन करके या हैरिस स्टुअर्ट करके जो कुछ अंग्रेज थे वो, या अंग्रेज अधिकारी जो थे वो यहाँ पर सैन्य अधिकारी के रूप में सामने आते। आर्थर वेलेजली जो लॉर्ड वेलेजली का भाई था वो भी इस युद्ध में शामिल हुआ। और 1799 में भयंकर युद्ध हुआ, घनघोर युद्ध हुआ। लॉर्ड वेलेजली की सेना जो है उसने श्रीरंगपट्टनम को क्या कर लिया, श्रीरंगपट्टनम को पट्टनम को 1799 में घेर लिया। घेर लिया का मतलब ये नहीं है कि Tipu Sultan ने सरेंडर कर दिया, पिछली बार की तरह सरेंडर नहीं किया। अब काफी दिन तक ये घेरा पड़ा रहा, लेकिन क्योंकि रशद की समस्या हो गई, तमाम ऐसी चीजें, और जो जो विदेशी सहायता थी वो विदेशी सहायता मिल नहीं पाई समय पर, और इन सब का परिणाम ये हुआ कि श्रीरंगपट्टनम की रक्षा करता हुआ युद्ध में रथ Tipu Sultan जो है वो मारा गया। Tipu Sultan जो था वो मारा गया। और स्वाभाविक सी बात है कि पिछली बार जैसे बंदरबांट हुई थी वैसे ही फिर से बंदरबांट हुई होगी। अर्थात यहां पर अगर हम देखें तो इस युद्ध के उपरांत, इसमें Tipu Sultan तो हार गया, तो इस युद्ध के उपरांत जीते हुए प्रांत जो हैं, जीता हुआ जो प्रांत है उसका क्या हो गया, विभाजन हो गया। और विभाजन किसके किसके बीच में हुआ होगा? अंग्रेजों के बीच में, मराठों के बीच में और निजाम के बीच में। अब ये जो विभाजन हुआ है, विभाजन के बाद मैंने कहा कि विभाजन हुआ है तो साम्राज्य का बंटवारा हुआ है, और जब साम्राज्य का बंटवारा हुआ है तो साम्राज्य का बंटवारा किस प्रकार से हुआ है? कनारा, ध्यान रखेंगे, कनारा, कोयम्बटूर, कोयम्बटूर, दारापुरम और श्रीरंगपट्टनम पट्टनम। ये किसके पास में आ गए? ये सारे के सारे आ गए आपके अंग्रेजों के पास। ये अंग्रेज ले गए, इस पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया। बंटवारा चल रहा है, बंटवारा हुआ। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो कुछ राज्य ऐसे थे जिस पर जो है वो निजाम का कब्जा हुआ, जिसमें से गूटी है, गोलकुंडा है, चित्तलदुर्ग है। यहां पर अगर हम ये पहला बंटवारा है, दूसरा बंटवारा, गूटी, गोलकुंडा, चित्तलदुर्ग। आपने देखा था कि चित्तलदुर्ग जो था उस पे Haidar ali ने कब्जा कर लिया था पहले। ये सब जो स्थान थे ये मिल गए हैदराबाद के निजाम को, निजाम। और जो शेष भाग था वो मराठों को मिलना था। तीसरा जो पॉइंट है वो आपको ध्यान रखना है, वो मिलना था मराठों को। शेष भाग जो था, शेष भाग जो मराठों के पास में आना था, मराठों ने लेने से इनकार कर दिया। मराठों ने लेने से क्या कर दिया? इनकार कर दिया, क्योंकि ये वो प्रोविंसेस नहीं थे जो इनके काम के थे। तो जो बचा हुआ जिसको जिसको जो मराठों को दिया जा रहा था, मराठों ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया, तो ये वाला जो भाग था, इस भाग को भी जो आना था बंटवारे के हिस्से में, उसको फिर से अंग्रेजों ने और फिर से अंग्रेजों ने और निजाम ने बांट लिया। नहीं लेना ना लो, तीन रोटी मिली, एक तुम खाओ, एक तुम खाओ, एक तुम खाओ, तीसरे ने मना कर दिया हम नहीं खाएंगे रोटी, तो जो तो एक रोटी बची उसको भी आधा आधा करके दोनों ले लिया। और इतना करने के बाद भी, इसके बाद भी जो शेष बचा, शेष जो बचा हुआ भाग है, शेष बचा मैसूर प्रांत। याद करिए मैसूर प्रांत शुरू हुआ है वाडियार राजवंश जो था, रा, वाडियार राजवंश का राजा था इस समय चामराज। चामराज वाडियार राजवंश का इस समय क्या है? वाडियार राजवंश का राजा है चामराज। और इसी चामराज का एक नाबालिग बेटा है जिसका नाम है अल्पवयस्क, नाबालिग कह सकते हैं या अल्पवयस्क कह सकते हैं, एक ही बात है, नाबालिग बेटा जिसका नाम था कृष्णा। तो एक तरीके से वाडियार राजवंश को ये शेष भाग जो है वो दे दिया गया, ये नाबालिग बेटा जो कृष्णा था इसको दे दिया गया। और इस तरीके से मैसूर राज्य पर अधिकतर तो आप देख सकते हैं, अधिकतर तो जो है ये ब्रिटिशर्स का कब्जा हो गया। क्लियर हो रही बात यहां तक? सारी चीजें समझ में आ रही हैं, हाँ या नहीं? तो इस तरीके से अधिकतर जगहें जो हैं उस पर तो कब्जा किसका हो गया, ब्रिटिशर्स का हो गया। और ये मैसूर राज्य जिसको बड़ी महानता से Haidar ali ने एक मजबूत नींव रखी थी, जिस पर एक बड़ी इमारत Tipu Sultan ने खड़ी की थी, वो Tipu Sultan के जाने के बाद बिखर गई, समाप्त हो गई। तो आपको मेरे ख्याल से जो मैसूर राज्य है इसका उदय समझ में आया होगा। मैसूर राज्य जो है इसका उदय अच्छी तरीके से आपको समझ में आया होगा और इसका अंत भी, जैसे कल मैंने या पिछली क्लासेस में मैंने हैदराबाद के बारे में उसका उदय और अंत बताया, पिछली क्लासेस में मैंने आपको बंगाल के उदय और अंत के बारे में बताया, पिछली क्लासेस में मैंने आपको अवध के उदय और अंत के बारे में बताया, उसी तरीके से आज मैसूर का भी उदय हुआ और अंत हुआ। आशा करते हैं कि पूरे के पूरे जो चार आंग्ल मैसूर युद्ध मैंने आपको जो बताने का प्रयास किया है ये आपने अच्छी तरीके से समझ लिया होगा, नोट कर लिया होगा। जिसका जो कुछ छूट गया है या जो पॉइंट आपको समझ में नहीं आए हैं, आप कमेंट सेक्शन में बाद में हमारे लिए छोड़ सकते हैं, हम उसे लेकर के अगले सेशन में आपके समक्ष उपस्थित होंगे और आपके पूछे गए प्रश्नों का उत्तर उसमें देने का प्रयास करेंगे। इस संपूर्ण लेक्चर की अगर आप पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो आप इस पीडीएफ को इस टेलीग्राम को स्कैन करिए, स्कैन करके आसानी से टेलीग्राम से जुड़ जाइए, या फिर आप टेलीग्राम पर ये टाइप करिए link T dot M E slash virad dubey zero one without any space, या virad dubey जीरो वन के नाम से सर्च करेंगे तो मैं मिल जाऊंगा। आप वहां से डाउनलोड करके आसानी से इसको पढ़ सकते हैं और अपने नोट्स बना सकते हैं। आज के इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही। मुलाकात करेंगे कुछ अन्य क्षेत्रीय राज्यों के उदय की अगले सत्र में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।